आज तक बिहार में कभी किसी के पास गठबंधन करने के लिए नहीं गए। लोग हमारे पास आए गठबंधन करने के लिए और हमेशा जब तक मैं बिहार की और देश की राजनीति में रहूंगा, हम किसी के पास चल के नहीं जाएंगे गठबंधन करने के लिए। लोगों को हमारी फिक्र होगा तो हमारे पास आएंगे। हमारे तीन विधायक ले लेंगे, चार विधायक ले लेंगे, हम बनाने वाले लोग हैं और उनको उसको मालूम है कि हम लेने से ही बड़ा आदमी बन सकते हैं। तो लेने वाले लोग ले और हम बनाने का काम करने वाले करेंगे। कि आरक्षण हम केंद्र सरकार से मांग रहे हैं। अगर बिहार में आरक्षण हो जाता तो मैं अभी तक करा लेता। अभी ये आरक्षण दिल्ली से होना है और दिल्ली से निश्चित तौर पे हमारा एक ही नारा है, आरक्षण नहीं तो गठबंधन नहीं। और एनडीए में निश्चित तौर पे जब तक हमारा आरक्षण नहीं होगा तब तक हम एनडीए में खास करके भारतीय जनता पार्टी से सोच भी नहीं सकते हैं कि हम उससे आरक्षण गठबंधन की बात करें। देखिए, मैं मुंबई में पहुंचा बगैर कुछ सोच समझ कर भाग के मैं गया। वहाँ जाने के बाद मैंने मेहनत किया, ईमानदारी के दम पर अपने मुकाम को मैंने हासिल किया। और जब मैं बहुत ही अच्छे स्थिति पे मैं पहुँच गया तो मुझे बिहार आने का मौका मिला और मैंने बिहार में देखा कि मैं काफ़ी आगे निकल चुका हूँ, लेकिन हमारे अपने लोग, अपने रिश्तेदार हो, अपने समाज के लोग हो, काफ़ी पीछे रह गया। और क्यों नहीं इनके लिए हक और अधिकार की लड़ाई लड़ा जाए। में बच्चा जन्म लेता था तो उसको राजा बनाया जाता था, घर के बड़े बेटे को राजा बनाया जाता था। लेकिन इस लोकतंत्र में जिसके पास ज़्यादा वोट है वही व्यक्ति इस भारत के बारे में सोच सकता है और एक नंबर की कुर्सी पर बैठ सकता है। और इस भारत में एक निषाद मछुआरा समुदाय जो फिशरमैन है वो बड़े संख्या में है और वो जिसको चाहेगा उसी को बैठा सकता है। हमारे तीन विधायक ले लेंगे, चार विधायक ले लेंगे, हम बनाने वाले लोग हैं और उनको उसको मालूम है कि हम लेने से ही बड़ा आदमी बन सकते हैं। तो लेने वाले लोग ले और हम बनाने का काम करने वाले करेंगे। लेकिन ये आपके पास जो जानकारी है वो बिल्कुल ही गलत है। चारों विधायक मजबूती से वीआईपी पार्टी के साथ आस्था विश्वास जता रहे हैं और हमने उनको सिंबल दिया, टिकट दिया, वो चुनाव लड़े हैं।
अरे सर,
राजनीति में है, कल कौन कहाँ है, किधर जा रहे हैं। आप देखिए एलजेपी घर के पार्टी रहने के बावजूद भी वो पार्टी टूट गया। तो राजनीति में होता है, जिसके पास आज कह सकते हैं ज़्यादा शक्ति है, पावर है, हमें हमारे अधिकार से वंचित रखता है। आज तो निश्चित तौर पे देश की आज़ादी पचहत्तर साल होने के बावजूद भी हमारे अधिकार से हमको दूर रखा, जबकि इस देश के राजा निषाद होना चाहिए, एक नंबर की कुर्सी पे निषाद को बैठना चाहिए, लेकिन लोग नहीं बैठने दे रहे। तो ये तो हमारे साथ मजबूरी है। तो एक ना एक दिन जरूर, हाँ, कल तक हम जीरो थे, दो हज़ार उन्नीस में जीरो है, दो हज़ार बीस में चार हुआ, आने वाले दो हज़ार पच्चीस में चालीस होगा और उसके बाद एक सौ पच्चीस भी हो सकता है। तो ये तो चलते रहेगा। जिन ये तो आज देश में कोई भी पॉलिटिकल पार्टी कोई भी नहीं चाहेगा कि वीआईपी पार्टी आगे बढ़े। ये वीआईपी पार्टी का कर्तव्य है, वीआईपी पार्टी के वर्कर का, कार्यकर्ता का धर्म कर्म है कि हमें कितने आगे बढ़ना है और हमें दम होगा तो हम आगे बढ़ेंगे, अगर हमें अगर वो दम नहीं होगा, शक्ति नहीं होगा तो हम निश्चित तौर पे हम पीछे रहेंगे।
चार में से जो तीन विधायक हैं वो पूरे पूरे bjp बैकग्राउंड के हैं। नाम मैं गिना दूंगी, सब पाँच पाँच साल दस दस साल पुराने bjp के लीडर रहे हैं, विधायक रहे हैं। उनको आपकी डील यही हुई है उनकी उनके साथ कि सिंबल वीआईपी का और कैंडिडेट bjp का।
नहीं नहीं, गलत है।
और इसमें से
देखिए, ये क्या डील हुआ, जो भी चीज़ें हुआ, हम लोगों को दो आदमी और चार आदमी के बीच में हुआ और निश्चित तौर पे वहाँ आप नहीं थे। और लोगों निश्चित तौर पे जब इस देश, देश धरती पर सीता माता के ऊपर अगर आरोप लगा सकता है लोग, तो हम किस खेत के मूली हैं?
चार में से तीन कैंडिडेट 2020 में bjp छोड़ के वीआईपी में आए हैं, क्योंकि सीट शेयरिंग का फॉर्मूला ऐसा था कि वो सीट वीआईपी कोटे में गई थी।
मुझे लगता है कि चुनाव आयोग के वेबसाइट पे जाके आपको देखना चाहिए कि किसका विधायक है, ठीक है। लोग तो बहुत कुछ बोलेंगे, अभी कल तो मुझे भी बोल सकते हैं उनके हैं, तो आज निश्चित तौर पे मैं एनडीए के साथ हूँ, मेरे अच्छे संबंध है दिल्ली के बड़े बड़े Neta से, ठीक है।
लेकिन आप तो यहाँ कोई डील क्यों नहीं हो पा रही है एनडीए के साथ?
मुझे किसी से डील नहीं करना है। मैंने तो सीधा बिहार उत्तर प्रदेश में हमने पार्टी लॉन्च किया एक ही नारा से, आरक्षण नहीं तो गठबंधन नहीं, और सीधा एक ही इशारा है कि आरक्षण हम केंद्र सरकार से मांग रहे हैं। अगर बिहार में आरक्षण हो जाता तो मैं अभी तक करा लेता। अभी ये आरक्षण दिल्ली से होना है और दिल्ली से निश्चित तौर पर हमारा एक ही नारा है, आरक्षण नहीं तो गठबंधन नहीं। और ये कह सकता हूँ कि हम दिल्ली के सरकार के कह रहे हैं। हमारे बिहार में माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में बिहार में सरकार चल रहा है और बहुत ही कंफर्टेबल से, मजबूती से हम अपने बिहार के बारह करोड़ जनता के लिए मैं आज काम कर रहा हूँ और कहीं पे हमारे एनडीए में कोई मतभेद नहीं है। और निश्चित तौर पे हर पार्टी का आ, सोच होता है कि हमारी पार्टी आगे बढ़े। हमारा भी सोच है कि हमारी पार्टी बिहार में बहुत मजबूती से काम करे, उत्तर प्रदेश में हमारी पार्टी बेहतर स्थिति में रहे, उत्तर प्रदेश में हमारे विधायक बने, मंत्री बने, हम उत्तर प्रदेश में भी किंग मेकर के भूमिका में रहें जिस तरीके से बिहार में है।
हाँ संजय जी आ जाइए, आ गए, ठीक है, ठीक है सर, हम आपको आधे घंटे पहले कॉल करेंगे आपको।
तो ये हमारा काम है, हम काम करना, लोगों का जो काम है वो लोग करें।
जो छोटी छोटी पार्टियों को जोड़ने की कोशिश कर रही है, बिहार में आप मंत्री हैं, एनडीए में हैं, तो यहाँ के आपके ऑप्शन खुले हैं कि आप Samajwadi Party के गठबंधन में या दूसरे गठबंधन में शामिल हो सकते हैं, या फिर यहाँ भी आप एनडीए में घुसना चाहेंगे?
नहीं, बिल्कुल ही नहीं। खास करके अभी जो हमारा सोच है कि मैं अकेले अपने दम पर चुनाव लड़ूं और चार पार्टी के साथ तो बिल्कुल ही नहीं गठबंधन, जिसमें भारतीय जनता पार्टी है, सपा है, बसपा है, congress है, ये चार पार्टी के साथ तो गठबंधन बिल्कुल ही नहीं। अगर गठबंधन हो सकता है तो आरक्षण अगर लागू करते हैं केंद्र में तो निश्चित तौर पे bjp के साथ हम हर कंडीशन उनका मानने के लिए तैयार हैं। उसके अलावा हम यहाँ पे चुनाव लड़ेंगे और दिसंबर में जाके सोचेंगे। बहुत सारे साथी हैं जो सामाजिक न्याय की बात करते हैं, सामाजिक न्याय के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, सबसे हमारा मिलना जुलना हमेशा रहता है। और ऐसे ज़रूरी पड़ा तो दिसंबर में सोचेंगे कि अगर मेरे उनके मुझे अगर मेरी मदद से अगर उनका अच्छा हो सकता है या उनकी मदद से हमारे पार्टी को अच्छा हो सकता है, ऐसे लोगों के साथ हम लोग हो सकता है दिसंबर में ये चीज़ को सोचेंगे कि उनके साथ गठबंधन करें। लेकिन आज हमें ऑफर करता है कि हमारे साथ आ जाइए, हम आपको डिप्टी सीएम बनाते हैं।
जेल से भी फोन आता है आपको, जेल से फोन आता है सुने हैं।
आता ही था, इसमें कोई कहने वाली सबको पता है कि क्या बात है।
लेकिन लेकिन इतने फोन आने के बाद भी रिचार्ज तो छोटा ही हुआ ना, छोटा कूपन आपको तेजस्वी बुलाते हैं।
ठीक है, एक समय था कि वो बड़े भाई हमको बोलते थे, आज उनको राजनीति
ऐसा क्या समय आ गया कि बड़े भाई से छोटा कूपन हो गए?
नहीं। देखिए, हम तो हमारे तो छोटा भी नहीं, ठीक है।
डेढ़ साल का कार्यकाल, छह साल आप चाह रहे थे, चार साल का भी ऑप्शन था, लेकिन सबसे छोटा कार्यकाल कह रहे हैं आगे एक्सटेंड नहीं होगा।
देखिए, हमारे गठबंधन में ही क्लियर हो गया था ग्यारह सीट एक एमएलसी। ये भारतीय जनता पार्टी को सोचना है कि हमें छः साल कैसे पूरा करना है, और मुझे ये चीज़ नहीं सोचना है, और समय आएगा तो देखा जाएगा।
क्यों सोचेगी सर, जब चार में से तीन विधायक उनके पाले में, चौथा भी
ठीक है ना, वो सोचे ना, वो एक जो वादा किए वो पूरा करे, ना करे तो भी मुझे मुझे
खंजर खंजर गाहे बगाहे आपकी पीठ में हर कोई डालकर निकल जाता है, चाहे तेजस्वी यादव हो या एनडीए हो।
ये तो ये तो निश्चित तौर पे मैं कहूँगा, जितने भी सामाजिक न्याय के साथ लड़ने वाले हमारे पार्टी के कार्यकर्ता हो, निषाद समाज जो ये पार्टी से आस्था विश्वास रखते हैं, सबको सोचने की आवश्यकता है। जब तक आप कमज़ोर रहेंगे ना तो लोग आपको परेशान करते हैं। हमारे गांव में एक कहावत है कि निबरिया का भो है, बो है ना, सबको भोजाई होता है। जो कमज़ोर होता है ना उसको हर कोई परेशान करता है। तो हम कमज़ोर हैं, जो मर्जी हो, जो हमारे पीठ में कभी कोई खंजर भोंके, कभी सीना में खंजर भोंके, लेकिन हम एक मर्द के बेटा हैं, सन ऑफ मल्ला गर्व से कहते हैं, और मुझे वो शक्ति है, साहस है कि हम आगे बढ़ते रहेंगे। जिनको जो करना वो करें।
लेकिन कंफ्यूजन तो आपने निषाद वोटर के लिए खड़ा कर ही दिया कि आपके साथ जाएं या संजय निषाद के साथ जाएं, जो तो जो ताकत एकजुट रहती या इकट्ठा होती वो बट गई, आपस में लड़ गए आप लोग, एक दूसरे को मार काट रहे हैं।
देखिए, मैंने कल नहीं, मैं लड़ा नहीं हूँ, मैं पार्टी हमारी है और हम पार्टी चला रहे हैं, मजबूती से उत्तर प्रदेश में पार्टी विस्तार किए हैं। रहा डॉक्टर साहब को एगो टिकट पे समझौता करना, एक टिकट नहीं पांच टिकट उनको हम देने के लिए तैयार है। वो आए, वीआईपी पार्टी को हाथ को मजबूत करे, हमारे साथ आए। अगर उनको एक टिकट में ही सौदा करना है तो सौदा जो भी करना है उनको, मैं आपके मंच से मैं खुले उनको ऑफर करता हूँ कि जो भी सौदा करना है आप हमसे आके सौदा कर लीजिए, और समाज को किसी के साथ बेचिए नहीं, आप लड़िए, आपको हर तरह से हम संसाधन मुहैया कराएंगे। आपका एक ही अधिकार है, आरक्षण निषाद को मिले तो आरक्षण के लिए आप लड़िए। और आप भी और हम भी डिसीजन नहीं लेते, उत्तर प्रदेश के निषाद को छोड़ देते हैं कि उत्तर प्रदेश के निषाद का भविष्य कैसा होगा और आने वाले 2022 में चुनाव कैसे लड़ना है और क्या सोचना है। उत्तर प्रदेश में हर जिला से 10 आदमी का एक कमेटी बनाते हैं और पूरे कमेटी में उनके राइट होगा कि वो जो चाहेगा वही करते हैं। फिलहाल तो अपनी ताकत हम दिखाना चाहते हैं कि हमारे पास वोट है। जो लोग क्लेम करते हैं कि हमारे पास 4-5% वोट है, उनको हम दिखाना चाहते हैं कि हमारे पास 15% से अधिक वोट है। और एक बार दिखाना पड़ेगा, साबित करना पड़ेगा, सिर्फ हमारे बोलने से भी नहीं होगा। जब तक हमारे देश में जातिगत जनगणना नहीं होता है तब तक हमें दिखाना पड़ेगा, सिर्फ बोलने से नहीं होगा।
ठीक है,
आज, आज है कि आ, हमने पहले कहा कि अपने दम पे लड़ेंगे, रहा कि दिसंबर तक हम सोचेंगे। कुछ लोग सामाजिक न्याय की बात करते जैसे जेडीयू हैं या हम पार्टी हैं या बिहार उत्तर प्रदेश में बहुत सारे पार्टी हैं, राजभर जी हैं या डॉक्टर संजय निषाद जी, जितने भी हैं, तो आने वाले समय में अगर हम लोग एक होने की बात होगा तो हो हुआ भी जा सकता है, इसमें कोई किंतु परंतु, क्योंकि हम एनडीए में रहकर हम Samajwadi Party या congress से हम गठबंधन नहीं कर सकते, क्योंकि हम बिहार में एनडीए में हैं और एनडीए में निश्चित तौर पे जब तक हमारा आरक्षण नहीं होगा तब तक हम एनडीए में खास करके भारतीय जनता पार्टी से सोच भी नहीं सकते हैं कि हम उससे आरक्षण गठबंधन की बात करें, क्योंकि मेरा सोच नहीं है, ये बिहार और यूपी के जितने भी निषाद है उनका कहीं ना कहीं सोच है कि जब तक हमारा काम नहीं होगा तब तक ऐसे लोगों से हम गठबंधन ना करें। दूसरे लोग मुझे हीरो नहीं मानता है, अगर हीरो अगर मुकेश सहनी को रियल में मानता है तो निषाद का बेटा ही मानता है और उन्हीं के लिए निश्चित तौर पर मैं काम करता हूँ। आज बता लीजिए कि उत्तर प्रदेश में कोई क्यों यादव भाई हमको Neta मानेंगे, अखिलेश जी को क्यों छोड़ेंगे? या बिहार में अगर कोई यादव भाई है लालू जी को या तेजस्वी को क्यों छोड़ेंगे, वो हमें क्यों Neta मानेंगे? आज बिहार में जिस मुकाम पे भी हम हैं उस मुकाम पे पहुंचने में निषाद समाज का ही योगदान है और निषाद के दम पे हम वहाँ पे पहुँचे हैं। लेकिन काम मैं आज बिहार के बारह करोड़ जनता के लिए कर रहे हैं, हर जाति धर्म के लिए मैं काम करता हूँ। आज मैं एनडीए में रहकर पप्पू यादव जी का गिरफ्तारी हुआ तो मैंने सीधा वहाँ पे मुखर होकर बोला कि वहाँ पे गलत हुआ, ये पुराने उनके पास केस था तो उसके कारण मतलब उनका गिरफ्तारी हुआ। तो मैं एनडीए में रहकर भी अगर हमारी सरकार में अगर कुछ गलत होता तो उसको मैं बात को रखता हूँ और वो मजबूती से हम काम करा रहे हैं हर जाति धर्म के लिए।